तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिएगा। चलिए मैं अपना Facebook अकाउंट ओपन कर लेता हूँ और अब मैं 3 लाइन्स पे क्लिक करता हूँ, स्क्रॉल डाउन करता हूँ, सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे जाता हूँ, अगेन सेटिंग्स पे क्लिक करता हूँ। अब मैं ये सिक्योरिटी एंड लॉगिन पे क्लिक करता हूँ। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ चेंज पासवर्ड की ऑप्शन है और सीन पासवर्ड की ऑप्शन नहीं है। सो हमें यहाँ से पासवर्ड नहीं पता चल सकता। सो मैं आपको 2 मेथड्स बताऊंगा जिससे आप Facebook का पासवर्ड जो है वो ईजिली देख सकते हैं। इसके लिए आपको एक टाइम आपने लॉगिन करना ज़रूरी है। सो अब आपने अपनी सेटिंग्स में चले जाना है मोबाइल की, then scroll down करें और आपने google पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आप देखें मेरी आईडी लॉगिन है उमर मुनव्वर के नेम से। सो अब मैं इसे यहाँ से ऑफ कर लेता हूँ और अब जो है आपने अपनी जीमेल ऐप ओपन कर लेनी है और यहाँ पे अपनी अकाउंट पिक्चर पे अब आपने मैनेज your Google account इस पे क्लिक कर लेना है। अब आप सिक्योरिटी टैब पे जाएं और स्क्रॉल डाउन करें। सो आप पासवर्ड मैनेजर की ऑप्शन आ गई है, आप सिंपली इस पर क्लिक कर लें। अगेन मैं इसे स्क्रॉल डाउन करता हूँ और ये facebook.com इस पर क्लिक करता हूँ, अपना मोबाइल पैटर्न मैं इस पर लगा लेता हूँ। अब आप देख सकते हैं मेरी आईडी और ये नीचे इसका पासवर्ड है। सो मैं आई पे क्लिक करूंगा तो मुझे पासवर्ड शो हो जाएगा। अब सेकंड मेथड इसका मैं आपको बताता हूँ। आपने सिंपली अपना google क्रोम ओपन कर लेना। सो मैं अपना google क्रोम ओपन कर लेता हूँ और अब आपके सामने होम पेज ओपन हो जाएगा। अब आपने ये 3 डॉट और अब आपने सेटिंग्स पे क्लिक करना है। अब आप यहाँ से पासवर्ड्स पे क्लिक कर लें। सो अगेन मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ, facebook.com इस पर मैं क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं कि मेरी ये आईडी, यूज़र नेम और पासवर्ड आ गया। सो आई पे आप क्लिक करेंगे, आई के आइकॉन पे, तो आपको आपका पासवर्ड शो हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। फॉर the time, अल्लाह हाफिज़। फिर मिलेंगे इसी तरह की एक और अच्छी वीडियो के साथ।